हेलो हा मम्मी वो मेस वाली आंटी बाथरूम में गिर गई वो दाल को तड़का कैसे लगाते जब सिखा रही थी तब तो तुझे यूटूब पे गुडिया ना चानी थी अभी यूटूब से ही सिख ले इधर अनुपामा का ओप्रेशन चल रहा है उसको क्या हुआ नई इस बार वो खुद अपने मरे हुए पती का ओप्रेशन करेगी क्या फिर ओप्रेशन के बाद वो यूकरेन पुटीन से समझोता करने भी जाएगी कल बोलो की चान पे एलियन से लडने भी जाएगी वो तो महा एपिसोड में अभी कहा अकर जरूरत पड़ी तो फोन बिल अरे बन कर वो तो डाल को जटका लगा करता हूं करता हूं सिर्फ लडकिया लडके में देख देखते कोकिला बैन को कुछ लोग इलाते रए गए देखते हो व GRW पता नहीं वो कौन सी जमात है जो अभी तक टीवी सीरियल से रिलेट कर रही है भाई सबकी फैमिली ऐसी तो होती है कैसी एक आमिर फैमिली जिसमें गरीब माइंडेड लोग रहते जैसे एक सटकेली मा उसका सहमा हुआ पती एक वैंपायर बुआ और एक एया बेटा जो प्लावार बहु ढूंडरी होती है फिर उन्हें बहु मिल जाती है देखा भाई कितनी नॉर्मल फैमिली है हां फिर शादी के बाद पता चलता है कि उनकी इंसान बहु तो नागिन निकली क्या उस नागिन का एक भाई होता है जो असलियत में नेवला होता है यह थोड़ा जादा हो गया फिर नागीन का पती अपने पत्नी को बचाने के लिए नेुले के साथ फाइट करता है यह थे अ ऑप एक दिन गलती से मेर चाचा जो डॉक्टर हुए उन्होंने यह इसीन देख लिया ये देखने के बाद मेरे चाचा की अंतरात्मा उनके सर पे तावा मार के भाग गई उस दिन उन बच्चियों ने प्रण लिया के हम पूरे दुनिया को प्लास्टिक बेचेंगे और आज वो दुनिया की सबसे बड़ी प्लास्टिक कमपनीज की ओनर है काईली जेनर और किंडल गाडन बाई नागिन छोड़ो लेकिन साथ नीबाना साथिया बहुत रिलेटेबल है अगर साथ नीबाना साथिया रिलेटेबल है तो पुनित सूपरस्टार मेरा नाजा एच कजन सिस्टर है मैंने जिंदगी में ये शो ना कभी देखा था ना कभी सुना था लेकिन ये मीम नामक नेवला जो इतिहास के खंडरों में छुपे भयानक हाथ से कुरेट कुरेट के बहार वापस निकालता रहता है जो पिछले छे मैने से मेरे दिमाग का कंटोल भाई लोगो को पता चल जाएगा लड़की का आवाज भी आपे निकालते हो मजनू इनके एक सेंटेंस और दूसरे सेंटेंस के बीच में मैं पूरा का पूरा डांस परफॉरमस बिठा सकता हूँ यह सीरियल के एडिटर से एक इंपोर्टन बात पूछनिये मुझे क्या? संडास कहा है इदर उदर कोने में? तो उदर जाके हगो ना टीवी में क्यों हगते हो? हमार यहां तो सब टीवी में ही हगते है स्टोरी खिचने के लिए इतने रियाक्शन और साउंड इफेक्ट गुसाते ए लोग तु मर कर अगले जनम वापस आके देखोगे तब भी वही कहानी चल रही होगी मेरे करान अर्जुन आगे मा सुबद राके कातिल का चेहरा दिखा? नहीं अभी नाभी है और आमपिट का सौट चालू है ओहो टाइम पर आगे अनी में तो यूई मशूर है असली मांगा तो एकता कपुर लिखती है टीवी पे संसकारी ड्रामा और OTT पे हवस का नंगा नाज बेचती है कॉन्वर्सेशन के बीच में ही सोचना शुरू कर देते हैं ये लोग और इनको लगता है कोई इनको नोटिस भी नहीं कर रहा देखो जंगल में कोई भी जानवर आ सकता है एक साथ रहेंगे तो सेफ रहेंगे डन डन इस भल्विंदर ने तो चपल पहनी है मुझे बस इस से तेज भागना है क्या साथ रहना है के नहीं अरे अफकोस कभी-कभी तो प्राश के जूते में पिच्छु डालने का मन करता है ए मुझे इस पे भरोसा नहीं ये भाग जाएगी मुझे तो दे बाद में प्लान बना लेना हमें मारने का पहले टीवी पे सब टाइब के शो आते थे औरतों के लिए बच्छों के लिए बुडों के लिए लोडों के लिए फिर साल 1902,000 में आई एक लेजेंडरी टीवी सीरियल ये सीरियल के बाद आज 20 साल हो गए टीवी पे इनी सास बहु सीरियल का कबदा है नहीं सास बहु छोड़के बाकी फैमिली मेंबर्स के लिए क्यों नहीं बनाते है क्योंकि ससुर भी कभी दामाद था डांस बार केंदा फुल ससुराल बिल्ली का साथ निबाना जहाटिया तारक मेता का लंगणा बांबू सारे लोगों को केटर करो यार जैसे हम करते हैं लेकिन तुम में से आधे लोग सबस्क्राइब नहीं करते हैं जलाद है बाई जलाद है चलो मान लेते हैं अगर कुछ भोली लड़किया लेफ्ट का इंडिकेटर देके राइट की तरफ मुर सकती है तो कुछ लड़किया लैप्टॉप भी धो सकती है लेकिन आभी मैं कुछ सीन दिखाता हू तरे को पहले ये बताओ कि ये क्या है सुसाइड है एक्सिडेंट है मर्डर है क्या है यार चाटा मारने पर इतने ओर एक्टिंग मेरी बहन भी नहीं करती नहीं कहा कैसे कैसे सर पर उसके लगाया लेकिन दिमाग मेरा घुम गया नहीं इन चाइनल वालों को लगता क्या है हमारी घर की ओरते दिमाग से बरतन मांचती है कोई कभी मरता है नहीं है किसी सिरियल में मौत तो वो मख्य है जो इनकी घर की बहु बजा कर मार देती है सौरी लेकिन हम आपके पति को बचा नहीं पाए यह डिसाइड करने वाले आप होते कौन हो मैं डॉक्टर डिगरी भी है उसकी बत्ती बढ़ा के घुसाले मैं बचाऊंगे अपने सुहाग को आप डॉक्टर है क्यों एक औरत डॉक्टर नहीं हो सकती हो सकती है हाँ तो मैं एक औरत हूँ लेकिन क्या आप डॉक्टर है क्या आपको मैं आउरत नहीं लगती हाँ लगती हो तो क्या आपको एक औरत डॉक्टर नहीं लगती लगती है हाँ तो मैं एक औरत हूँ हडबाज हूँ हाँ तेरी गोटी गई हम् ए यम्राज मेरे को उठाले उठाले मेरे को, इसके साथ नहीं रहे ना मेरे को मैडम, यम है हम कैसी ओरत है, लगता है पिशाच नहीं है मुझे तो बोली डॉक्टर है स्त्री है वो, वो कुछ भी कर सकती है चलो, दुनिया के 90% मर्दों की सहमती से ये मान लेते है कि एक औरत नागिन हो सकती है लेकिन ऐसा तो नहीं कि हमने कभी नागिन नहीं देखी कौन सी नागिन इतनी स्टाइलिश होती है बै नहीं जंगल में फैशन शो चल रहे है देखना मेरे कैट वोक देखके केंडे का दूसरा सिंग निकल आएगा एक बात समझ में नहीं आती ये नागिन लोग हमेशा आमिर घरों में क्यों गुश्ते शादी करने यार गरीबों की भी इच्छा होगी हमारे वन रूम किचन में एक नागिन भू आये जिसको हम दूद पिलाये और वो हमारे नाश्टे में स्वादानुसार जहर मिलाये हाए हमारे याई इंटरकास सुनके खाही में डेकल देते आमिरों को सब चलता है नागिन बिच्छू गेंडाउन का इंटर स्पीसीज माम लाए वेसे एक नागिन आई थी मेरे पास लर्की के भैस में हाई मैं इच्छा धारी नागिन मैं शिक्षा धारी नागू क्या पीएजडी नई बीडिया सर्ण नई मेरी आइटम चलो शिक्षा कमान डैडी इले बरली अप्पा जी हाई मैं रिक्षा धारी पर्शू छोड़ दू और बहु नागीने ये पता होते हुए भी फुल चिल्मोड में रहेंगे अच्छा बहु नागीने शाह शर्मा जी के लोंडे को देख क्रोकोडाइल बहु लाया है घर में जरा सोच मैं अगर अपने पपा को उनकी नागीन बहु से मिलवाने जाओ तो सरकार जी ये देखो आपकी भव अरे वाह कितनी सुन्दर है ये इसका असली रूप नहीं है ऐसा नहीं कहते सब मेकप लगाते मेकप नहीं नागीने सरकार जी ये देखो अगो बबब ये क्या बला है बला नहीं इच्छा धारी लेकिन मैं आपको कुछ नहीं करूंगी कहा से आई हो वो आपके घर के पीछे जो बिल है न वही से देखा पपा इसने सालों हमारे घर की रक्षा की है वहा तो मेरे पिता जी साप काटने से मरे थे अच्छा वो आपके पापा थे बहुत दिनों से ढुण रहा था तुझे ये मेरा माले सरकार जी आरे साप है वो स्वाग रात को गड़ा तेरा खुदेगा ने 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 सच में बस हो गया मेरे को और इमाजिन ही नि करना जैसे गांजा चरस RDX मिलने के बाद पूलिस पिछवाडा सुझा देती है तो ये मासूम लोगों के मस्तिशका का विस्फोट करने वाली सीरियल्स कैसे लीगा ले अभी तक वो भी 6-6 सीजन तक मुन्ना भाई की स्कूटर पे बैटकर नागिन चान पे जाएगी तो कैसे नहीं होंगे मेंटल इशू आरे नागिन तेरी मा का कोबरा खोदू भाई का दिमा गुम गया एंगल एंड को सम्शन मनेगा आज अपुन भाई सब क्या हुआ भाई आप कंट्रोल मत करना आज सब की कबर खुदेगी एक थपड का टाइम कितना होता है क्या पता एक सेकेंड से भी कम लेकिन टीवी सीरियल में एक थपड का टाइम होता है पूरा एक एपिसोड फुल इंटरस्टेलर मामला चालू है इनका प्रिथवी का एक सेकेंड इनका आधा गंटा होता है वो केसे? पहले तो थपड गिरेगा फिर चार बार अलग-अलग एंगल से वही थपड दिखाएंगे फिर मा का रेयक्शन, पती का रेयक्शन, बुवा का रेयक्शन, पडोसी का रेयक्शन, मोधी का रेयक्शन, पुटीन का रेयक्शन, एलियन का रेयक्शन सब के रेयक्शन के बाद वापस वही थपड स्लो मोशन में दिखाएंगे नहीं नोलन की जगा एकटा कपूर अगर ओपन हैमर बनाती तो सिर्फ आटम बॉम का बटन दबाने के लिए 10 सीजन लेती है सोच एकटा कपूर बार्बी बनाती तो भारती? भारती कवार औरत? गरीन टी कहा है मेरी हाई भाबी, हाई भाबी तुम रोज रात को मेकप लगा के क्यों सोती हो मा जी ने कहे कि मैं आपके सपने में भी हड़ दिखू अरे यह स्कूटी क्यों नहीं चालू हो रही पर मेने तो सुबही पेट्रोल डाला था इलेक्ट्रिक स्कूटर में पेट्रोल तेरे बापने डाला ता गवार ओरत अच्छा आपने कभी फेमिलिस मन्दी के बारे में सोचा है तुम मार इस चपल से खाओगी या इस चपल से हे गाईस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ठोको नए हो तो सब्सक्राइब ठोको और ये वीडियो अपने उन दोस्तों के साथ शेर करो जो छुप छुप के टीवी सिरियल देखते बाकी मैं आपको मिलूँगा किसी नहीं वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ तब तक के लिए अलविदा